मेरठ में गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर दीनी मदरसों में भी राष्ट्रीय ध्वज लहराया गया एवं एक दूसरे को बधाई व मिठाई भी बांटी गई। देश भर में जगह जगह गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर छोटे बड़े कार्यक्रम आयोजित किए गए। कार्यक्रमों में देश की एकता और अखंडता देखने को मिली। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी के चलते हुए लोगों ने छोटे छोटे कार्यक्रम प्रस्तुत किए। ऐसा ही एक कार्यक्रम मेरठ के मदरसा Jamia Madaniya P A C centre Hapur road पर हुआ। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि S P city doctor Akhilesh Narayan रहे। उन्होंने करीब बारह बजे राष्ट्रीय ध्वज फहराकर राष्ट्रीय गान प्रस्तुत किया और अपने विचारों से कार्यक्रम में मौजूद लोगों को संबोधित किया और देश की एकता और अखंडता की बात कही। मदरसा जामिया मदानिया के जिम्मेदार कारी शफीक उल रहमान कासमी ने कहा कि इस मुल्क की आज़ादी में जिन लोगों ने कुर्बानियां दी वे चाहे किसी भी फिरके से ताल्लुकात रखते हों, वह गणतंत्र दिवस की मुबारकबाद का उतना ही हकदार है जितना कि इस मुल्क में सभी बसने वालों का होता है।
शिक्षा देने वाले भी यहाँ पर हैं और अन्य बहुत प्रबुद्ध जन यहाँ पर हैं, कारी साहब हैं। उन्होंने कहा कि लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ते रहो, समय लग सकता है लेकिन लक्ष्य जरूर मिलेगा। तो देश को एक मुकाम दिलाने के लिए, ऊंचाई प्रदान करने के लिए जब दुनिया में बहुत सारे लोग आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि हमारे वैज्ञानिकों की वजह से कोरोना वैक्सीन के जो सबसे अच्छी अभी तक की वैक्सीन आई है वो यहाँ की आई है। यानी अगर हमारे दिल में जज्बा है, हम चाहते हैं, हम चाह लेंगे, तो निश्चित तौर पे न केवल इस फील्ड में बल्कि जो भी दुनिया की किसी भी फील्ड की बात करें तो हम अपने देश को उस मुकाम तक पहुंचा सकते हैं। गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं आप सबसे ये कहूंगा कि देश के लिए जो कुछ बल पड़े करिए। देश है तो हम हैं, हम रहे न रहे, हम थे नहीं थे, हम नहीं रहेंगे, देश रहेगा, देश के लोग रहेंगे, हम रहेंगे, हमारी पीढ़ियां रहेंगी। हम क्या देके जाएंगे, हमारी पीढ़ियां वही लाएंगी, वही पाएंगी। तो हम जो भी देके जाना चाहें, जैसे हम अपने घर में अपने बच्चों को बेस्ट देके जाना चाहते हैं, सबसे अच्छी चीज देके जाना चाहते हैं, उनको सुरक्षित देखना चाहते हैं, हम रहें न रहें उनको सुरक्षित देखना चाहते हैं, वैसे हमारे दिल में जज्बा होना चाहिए कि हम रहे न रहे, हमारे हमारे आगे आने वाली जो भारतवंशियों की पीढ़ी है वो सुरक्षित रहे, मजबूत रहे, विकास के उत्तरोत्तर दिशा में अग्रसर रहे। इस दिन के लिए यही मैं बात कहूंगा और आप लोगों को पुनः गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई। जय हिंद।
ये हमारे मुल्क का जो दस्तूर बना और जिस दस्तूर ने हमें हिंदुस्तान में बसने वाले हर आदमी को रहने का हक दिया है और बराबरी का दर्जा दिया है, हमें हर एक होता है। लिहाजा हम ये कोशिश करते हैं कि इस मुल्क की आज़ादी में जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं वो किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता हो, वो ईसाई हो, वो सिख हो, वो मुसलमान हो, वो हमारा बिरादरान वतन में से हिंदू हो, जो भी हो, अगर इस मुल्क का रहने वाला वो इस मुल्क का निवासी है तो वो इस जज्बे का, इस गणतंत्र दिवस के मौके पर मुबारकबादी का इतना ही हकदार है कि जितना हर एक बसने वाले को इसका हक मिलता है। लिहाजा हमारी यही कोशिश होती है और हम इसी वजह से ये प्रोग्राम मुसलसल करते चले आ रहे हैं और यही पैगाम देना चाहते हैं हम कि इस मुल्क के बसने वाला हर शहरी आपस में प्यार और मोहब्बत से जिस तरह इस आज़ादी के लिए कुर्बानी दी, हमने सबने मिलकर कुर्बानी दी, तो आज इस मुल्क की आज़ादी को बाकी रखना और मुल्क के दस्तूर को बचाने के लिए हम सबको मिलकर ही कुर्बानियाँ देनी होगी, तो ये मुल्क की आज़ादी बाकी रहेगी और ये मुल्क का दस्तूर बचा रहेगा।
देखा होगा कि गणतंत्र दिवस के ठीक पहले जापान के पूर्व प्रधानमंत्री को भी सम्मानित किया गया है। यह दुनिया को एक पैगाम हमारा, हम यहाँ सारे भारतवंशी यहाँ पर हैं और सारे भारतवंशियों की तरफ से देश के गणतंत्र को मजबूत बनाए रखने के लिए आज हम एक शपथ लेते हैं, एक जज्बा अपने दिल में पैदा करते हैं और उसी जज्बे के साथ हम इस मदरसे में यहाँ पर उपस्थित हैं और हम सारे लोगों ने मिलकर इस दिशा में कदम उठाने के लिए कटिबद्धता के साथ तिरंगे को लहराया है। Thank you.